Hello friends, welcome to Tasty Kitchen. तो आज हम बनाने वाले हैं besan ka chilla. ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स और ये बहुत ही हेल्दी होता है। इसे आप नाश्ते में बनाकर खा सकते हैं और ये कुछ ही मिनटों में बन जाता है। तो चलिए हम इसे शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पे अपने सारे Ingredients निकाल लिए हैं फ्रेंड्स। हमने यहाँ पे 1 कप बेसन लिया है, एक मीडियम साइज़ के टमाटर को हमने यहाँ पे चॉप कर लिया है, एक कटी हुई हरी मिर्च, एक प्याज को हमने यहाँ पे चॉप कर लिया है। हम अपने बैटर तैयार करते हैं फ्रेंड्स। अब हम बेसन में टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ी सी हल्दी। अब हम इसमें अपने कटे हुए प्याज, टमाटर और हरी मिर्च डाल देंगे फ्रेंड्स। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए हमारा बैटर अब तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, ये ना तो ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा मोटा। हमने इस कप से वन एंड हाफ कप पानी यूज किया है। बनाने के लिए हमने गैस पे तवे को चढ़ा दिया है फ्रेंड्स। हमने इसमें तेल भी डाल दिया है। हम इसको घुमाते हुए अपने तेल को पूरे तवे पर फैला लेंगे। ये देखिए, अब हम इसमें बेसन का हमने जो बैटर तैयार किया था उससे हम चीला बनाएंगे। ये देखिए, हम इसको फैलाते हुए डालेंगे। अब हम इसको अच्छे से पका लेंगे फ्रेंड्स। अब हम इसको पलटकर इसके दूसरे साइड्स को भी पका लेंगे। ये देखिए हमारा चीला अच्छे से पक गया है, आप देख सकते हैं। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। अब हमारा चीला सर्व करने को रेडी हो गया है फ्रेंड्स। आप इसे किसी भी चटनी या अचार के साथ भी सर्व कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my channel. और आप बेल आइकन को दबाना ना भूलें फ्रेंड्स, इससे आपको Tasty Kitchen की सारी अपडेट्स मिलती रहेंगी।